हाय फ्रेंड्स, तो आज मैं रिव्यू करूंगा आईपीएल का आज का चौदहवें नंबर का मुकाबला जो था हैदराबाद बनाम chennai super kings। पूरी मैच आपने देखी होगी, मैं सिर्फ लास्ट ओवर पे फोकस करूंगा। dhoni वॉज स्ट्रगलिंग और ये जो ओवर था मुझे याद आया 2016 का आईपीएल, जब अक्षर पटेल गेंदबाजी कर रहा था और महेंद्र सिंह dhoni बैटिंग कर रहे थे और लास्ट ओवर में 26 रन्स उन्होंने किए थे। अक्षर पटेल जो कि जो कि एक स्पिनर है, उसके सामने उन्होंने लास्ट ओवर में 26 रन मार के टीम को, अब वो पुणे में थे और किंग्स इलेवन पंजाब के अक्षर पटेल के सामने उन्होंने रन बनाकर मैच को जिताया था। उसी तरीके का माहौल आज था, फ़र्क इतना था गेंदबाज बदल गया, एक नया हमारा समद खान जो है वो हैदराबाद का वो बॉलिंग कर रहा था। फर्स्ट बॉल जो डाला उसने वो वाइड हो गया और विकेट कीपर उसको कैरी नहीं कर पाया और चार रन चले गए। इसका मतलब है आपका अगर देखा जाए तो सिर्फ 23 रन्स करने थे सिक्स गेंदों में, लेकिन महेंद्र सिंह dhoni मैं देखा वो दो रन ले रहे थे, लेकिन वो बहुत थक रहे थे। देखिए महेंद्र सिंह dhoni में काबिलियत है, he is the finest player in any form of cricket। आप टेस्ट मानो, वनडे मानो और टी ट्वेंटी मानो, लेकिन जैसे कि मैंने पहले वीडियो में बताया था, dhoni को वन डाउन ही आना चाहिए। उनका एक्सपीरियंस आपको उनको शेयर करने के लिए आपको वन डाउन आना चाहिए। और जो लास्ट ओवर्स है उसमें आपको एक कोई यंगस्टर्स हैं उनको मौका देना चाहिए ताकि वो बेफिक्र होके और like they are having hot blood. Youngsters जो आजकल नए आए हैं, जो बहुत अच्छी तरह से और काफ़ी कलात्मक तरीके से वो लोग खेलते हैं, उनको मौका देना चाहिए और dhoni को आना चाहिए वन डाउन, ताकि वो अपना एक्सपीरियंस शेयर करके up to thirteen to fourteen overs या फिर फिफ्टीन ओवर्स पूरा गेम को संभाले, क्योंकि उस टाइम पे आपकी एक दो विकेट गिर गई होती है तो पूरा संभाले और बाजी को आके लेके जाए। ये ये मेरा मानना है, क्योंकि अगर आप सिर्फ dhoni लास्ट के चार ओवर पाँच ओवर खेलते रहेंगे और उनको पंद्रह सोलह की पर ओवर की एवरेज, मतलब पर ओवर उतने एवरेज रन्स उनको बनाने हैं, तो आई डोंट थिंक सो कि dhoni को इतना चांस लेना चाहिए। In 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 the cricket age matters a lot.
And age doesn't matter a lot, both sentence apply to cricket. आप कौन से नंबर पे बैटिंग करते हो, किस तरह से आप बॉलिंग करते हो, सबके ऊपर डिपेंड करता है। एज वाइज मैं इसका जो मैं बता रहा हूँ। सो, मेरे ख्याल से आज जो हैदराबाद खेला फाइनेस्ट, उन्होंने सबसे बढ़िया बात लगी मुझे कि उन्होंने फील्डिंग बहुत अच्छी की, उनकी फील्डिंग में बहुत ही जान थी। और अगर बॉलिंग की बात करूँ तो जो नए खिलाड़ी है, जम्मू कश्मीर का ये जो लड़का है, काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की। इनिशियल ईयर्स में भी अगर आप इतनी अच्छी गेंदबाजी करते हो तो विथ एक्सपीरियंस आपका जो बॉलिंग है वो काफ़ी अच्छा होगा। So let's see tomorrow's match क्या होता है। Okay, good bye.